जय हिंद दोस्तों, Siddharth Bhaiya के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पिछले दो तीन दिनों से ना, मतलब ये जो मेरा फोन है वो चीख चीख के चिल्ला रहा है कि भैया इतना कॉल क्यों आ रहा है। अब मेरा फोन इसलिए चिल्ला रहा है क्योंकि पिछले तीन दिनों से इतने कॉल्स, इतने मैसेजेस आ रहे हैं Central Caste Certificate से रिलेटेड। आज मैंने सोचा कि बना ही देते हैं इस पूरे टॉपिक पर वीडियो, एक एक चीज हम डिस्कस करेंगे यहां पर, क्योंकि चाहे यूट्यूब के वीडियोस में कमेंट हो गए या टेलीग्राम पे जाकर आप देखिए, मेरे टेलीग्राम पे इतने सारे कमेंट्स हो गए, लगभग 400-500 कमेंट्स आए जा रहे हैं कि भैया मेरा ये नहीं है, वो नहीं है, caste certificate नहीं है, कितना पैसा लगेगा, कितना टाइम लगेगा, एक दिन में बन जाएगा, 20 दिन लगेंगे, एसडीओ ये कह रहा है और कहां से लेकर आए, मेरा तो स्टेट का caste certificate है, सेंट्रल का कैसे बनवाएं। मतलब इतनी सारी बातें मैं सबको यही बोल बोल कर मैं थक गया हूं पिछले 3-4 दिनों से, जब से यूपीएससी का नोटिफिकेशन आया है। अब हम चाहते हैं कि इस वीडियो के जरिए आप खुद भी सुनें और अपने मित्रों को भी बताएं कि ऐसे बनता है Central Caste Certificate, कैसे ऐसे बनता है। तो प्लीज ध्यान से सुनिएगा, ईयरफोन लगा लीजिएगा प्लीज। और मेरी आवाज आपको वैसे ही बहुत पसंद आती है, आपने कई मर्तबा कमेंट भी किया हुआ है, पता नहीं क्या क्या कमेंट करते हैं आप। तो हम शुरू करते हैं इस वीडियो में कि यूपीएससी से संबंधित, अब चाहे हम यूपीएससी की बात करें या सेंट्रल लेवल का कोई भी एग्जामिनेशन होगा, तो उसमें चाहे यूपीएससी हो, चाहे वो एसएससी हो या फिर रेलवे हो, सेंट्रल लेवल का कोई भी एग्जामिनेशन होगा उसमें OBC, SC, ST ये जो कैटेगरी है आरक्षण वाली, इसमें कैसे ये सेंट्रल का सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, जाति प्रमाण पत्र। शुरू किया जाए इस वीडियो को। इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे कि कैसे बनवाया जाए ये सर्टिफिकेट, ऑनलाइन कैसे बने, ऑफलाइन कैसे बनेगा, कितना टाइम लगता है, कितना पैसा खर्च होगा, कौन होगा साइनिंग अथॉरिटी, उस पर साइन कौन करेगा और डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायर होंगे। ठीक है, सबसे पहले हम जिक्र करते हैं यहां पर कि जब भी आप यूपीएससी का भी फॉर्म चालू ही है, जब आप भरेंगे फॉर्म तो यहां पर जो हमारा पार्ट वन होता है, पार्ट वन में ये वाला स्क्रीन आएगी आपके पास। इस स्क्रीन में क्या दिया हुआ है, इसमें यह दिया हुआ है भाई कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, कम्युनिटी, समुदाय। अगर आप यहां पर ईडब्ल्यूएस कर रहे हैं तो ईडब्ल्यूएस का आपको भरना पड़ेगा। OBC कर रहे हैं तो OBC में आपको बताना पड़ेगा कि हाँ भैया हम क्रीमी लेयर में नहीं आते हैं। ठीक है, यहां आपने लिख दिया कि क्रीमी लेयर में नहीं आते हैं, और अगर आप क्रीमी लेयर में आते हैं तो फिर क्या होगा, तो फिर आप जनरल कैंडिडेट कहलाएंगे। ठीक है, उसके बाद ये पूछता है कि किसी भी कैंडिडेट जो कि OBC नॉन क्रीमी लेयर में है उसको अपना सर्टिफिकेट जो है वो 1/4/2023 के बाद ही इशू होना चाहिए, यानी कि अप्रैल 2023 के बाद उनका जो सर्टिफिकेट है ना वो इशू होना चाहिए। कौन सा सर्टिफिकेट? OBC कैंडिडेट जो कि यूपीएससी वाला है, जो अभी मैं बताऊंगा, वो सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए, ठीक है, एग्जामिनेशन में। और जो इनका फाइनेंशियल ईयर का जो होता है ना, OBC के लिए मैं बता रहा हूं, OBC के लिए जो इनकम सर्टिफिकेट होता है वो लगभग तीन साल का जाता है, 2020 से 21, फिर 21 से 22, फिर 22 से 23, ठीक। उसके बाद फिर आपको डेजिग्नेशन, ये कम्युनिटी सर्टिफिकेट नंबर, ये आपको कहां से मिलेगा? आपके कम्युनिटी का नंबर क्या है, मतलब आपकी जाति का नंबर क्या है, ये आपको National Commission of Backward Classes जो वेबसाइट है सरकार की, वहां से भी मिल जाएगा। या तो फिर जब आप जाएंगे एसडीएम के ऑफिस, तहसीलदार डीएम के ऑफिस में जाएंगे, वहां से भी ये नंबर आपको मिल जाएगा। कभी-कभी ये नंबर खुद ही वो भरते हैं जो कि इशूइंग साइनिंग अथॉरिटी रहता है, ठीक है। डेजिग्नेशन ऑफ इशूइंग अथॉरिटी, ये सब आपको तब भरना है जब आपके पास Central Caste Certificate आ जाएगा। तो अब हम उसी के बारे में बात करेंगे कि भैया आएगा कैसे, तो आप देखेंगे। दोस्तों UPSC के लिए आप अगर मेरा नाम यूट्यूब पे सर्च करेंगे, Siddharth Bhaiya ओटीआर, Siddharth Bhaiya फॉर्म फिलिंग, मेरा नाम डाल के आप कुछ भी न्यूज सर्च करेंगे ना, वो न्यूज मिल जाएगी। बहुत लोगों ने कहा है कि आपके बताने का तरीका मुझे थोड़ा सा ठीक लगता है, तो मुझे खुशी होती है इस बात की जान के कि हम अगर कुछ बता रहे हैं, सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपके पल्ले पड़ रहा है, आपको समझ आ रहा है। ये सारी वीडियोस हमने नोटिफिकेशन पर कर रखी है और आपने बहुत प्यार और सम्मान दिया है, इसके लिए हम कृतार्थ हैं, धन्यवाद देते हैं आप लोगों को। चाहे वो OBC एनसीएल हो गया, चाहे एलिजिबिलिटी हो गया, या फिर यूपीएससी में आप क्या ठीक क्या गलत कर रहे हैं, कितनी वैकेंसी है, फोटो सही से लगाया है कि नहीं, क्या क्या सर्टिफिकेट चाहिए, ये सब कुछ हमने ले रखा है। बस आपको लिखना है Siddharth Bhaiya सर्टिफिकेट adda247, Siddharth Bhaiya. ये कोई न्यूज भी है, या फिर अभी पाकिस्तान से रिलेटेड न्यूज हो गया, या बांग्लादेश से, या अभी यूपी पुलिस कांस्टेबल, आरओ आरओ, जो भी न्यूज है उसको आप मेरा नाम लिख के सर्च करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले हम बात करेंगे कि बनेगा कैसे, ठीक है। नंबर वन प्रोसेस हम बात करते हैं कि आपका caste certificate सेंट्रल वाला वो कैसे बनेगा, उसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए। ये मैंने आपको एक सैंपल चिपका रखा है। इस सैंपल में ये बंदा है, इसके पास caste certificate है, ये उत्तर प्रदेश का ये व्यक्ति है जिसके पास अपना उत्तर प्रदेश का जाति प्रमाण पत्र है, ठीक है। ये होना आपको बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है, मैंडेटरी है, कंपलसरी है। अगर आपको सेंट्रल लेवल का caste certificate बनवाना है तो आपको अपने राज्य का या यूटी का, स्टेट का या यूटी का caste certificate होना बहुत जरूरी है, ठीक है। मेरे पास जो सवाल भी आ रहे थे ना, वो यही आ रहे थे कि भैया मेरे पास स्टेट का caste certificate है लेकिन सेंट्रल का नहीं है, तो कैसे बनवाएं, ठीक है। सबसे पहले आपको जो डॉक्यूमेंट लगेगा वो है आधार।
आधार कार्ड तो आप सबके पास होगा ही, आधार कार्ड लगेगा, और भी लेते जाइएगा भैया, पैन, पासपोर्ट और भी कार्ड लेते जाइएगा। आधार तो ले ही जाइएगा, जो भी आपका आइडेंटिफिकेशन है, वोटर आईडी वगैरह। आधार मैंडेटरी है इसमें। दो रिसेंट की कलर्ड फोटोग्राफ लेके जाइएगा, जब आप बनवा ही रहे हैं तो रिसेंट की कलर फोटोग्राफ आप लेकर जाएंगे, पासपोर्ट साइज। फिर स्टेट caste certificate अपडेटेड वाला, ऐसा नहीं कि ये बचपन में ही माँ बाप ने बनवा दिया था वही आप बनवाएंगे। स्टेट caste certificate आपको बनवाना है, वो भी अपडेटेड, एक साल के दो साल के अंदर वाला, महज एक साल का हो तो बहुत अच्छा है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन लिखना है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को। ये मैं आपको एक एप्लीकेशन बताऊंगा कि कैसे लिखना है, क्या होगा, और आपको ये भी दिखाऊंगा यूपीएससी के वेबसाइट पर जाके। उसके बाद डाउनलोड वैकेंसी प्रोफार्मा। अब इस पे हम आते हैं कि वैकेंसी प्रोफार्मा मतलब जिस भी एग्जामिनेशन को आप देने जा रहे हैं, अक्सर क्या होता है कि वो आयोग उस एग्जामिनेशन के लिए प्रोफार्मा दे ही देती है रिजर्वेशन के कैटेगरीज के लिए। फॉर एग्जाम्पल अब मैं आपको दिखाता हूं कि भैया यूपीएससी के लिए अगर हम बात करें तो ये है यूपीएससी की वेबसाइट। आप चले गए यहां पे, यहां पर आ रहा है फॉर्म्स एंड डाउनलोड्स। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो यहां पर देखेंगे ये दे रखा है। बड़ा अगर हम कर देते हैं, इसमें देखिए proforma for claiming OBC benefit, इसको आप क्लिक करिए। Proforma for claiming SC ST benefits, ठीक है। नीचे है proforma of declaration by OBC candidate. तो चूंकि ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं वो है OBC के लिए, OBC, SC और st के लिए, ठीक है। तो OBC के लिए दो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, एक तो ये वाला और, और एक है डिक्लेरेशन ये वाला। इन दोनों को आप क्लिक करके और डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और SC ST वाले जो हैं वो इनको क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा फॉर्म। ये क्या है? ये फॉर्मेट है। सिंपल भाषा में बताएं तो आपको इसी फॉर्मेट में अपना नाम, पता, कम्युनिटी सब कुछ लिखना है और देना है। प्रोसेस मैं भी आपको बताऊंगा। ये आपने डाउनलोड कर लिया। चलिए भैया मैं आपको दिखा भी देता हूं डाउनलोड करके। बच्चे लगते हैं पूछने कि भैया कैसे डाउनलोड करें, ठीक है। मान लीजिए OBC वाला है, ये OBC का है, ठीक है। Certificate to be produced by other backward classes applying for appointment to post under the government of India, ठीक है। यहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यही हो जाता है सेंट्रल, और स्टेट का होता है ना तो यहां पर उत्तर प्रदेश या फिर जो भी राज्य है वो स्टेट आ जाता है, राज्य, क्योंकि ये सेंट्रल है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहां पर आ रहा है। तो this is to certified that Shrimati Kumari या जो भी आपका नाम है वो आपका नाम आएगा, ठीक है। सन एंड डॉटर ऑफ आपके मम्मी पापा का नाम आएगा, ऑफ ये आपके गांव का नाम आएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, स्टेट या यूनियन टेरिटरी कौन सी है, backward class, ministry of social justice. ये वाला जो नंबर है ना, रेजोल्यूशन नंबर, ये आपको, आपको नहीं भरना है। आप कौन भरेगा ये, ये कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो इशू करेंगे वो भरेंगे। अभी वो भी मैं आपको बताता हूं। उसके बाद फिर आप फिर से लिखेंगे, फिर कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, फिर ये सारी चीजें आएंगी। आपको इसमें प्रिंट करना है, ठीक है। जब आप प्रिंट कर लेंगे, वापस हम लोग चलते हैं, जब आप प्रॉपर प्रिंट कर लेंगे तो आपको क्या करना है, प्रिंट करके उसमें लिख दीजिएगा जो जो मैंने आपको बताया वो सब लिख के, ये एप्लीकेबल है दोनों के लिए, किसके लिए, OBC, SC, ST. प्रिंट करके उसको लिख के और साथ में जो कास्ट सर्टिफिकेट है आपका, जाति प्रमाण पत्र राज्य वाला, उसको आपको अटैच करना है। अटैच करने के साथ साथ ये डॉक्यूमेंट्स आपको लेने हैं, ठीक है। और क्या करना है, और एक एप्लीकेशन लिखना है अथॉरिटी को। कौन अथॉरिटी, अब मैं आपको फिर से बताता हूं। एससी, ST और OBC में फर्क कितना है कि एससी, ST में यहां पर इनकम प्रूफ नहीं रिक्वायर्ड होती है, यहां पर जाति प्रमाण पत्र बहुत ज्यादा ही वैल्यू करता है एससी, ST में। तो यहां पर इनकम सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन एप्लीकेशन रिक्वायर्ड है। दोनों केसेस में कास्ट का सर्टिफिकेट अपडेटेड होना बहुत जरूरी है, ठीक है। लेकिन अगर हम OBC की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 20, 21, 21, 22, 22, 23 के लिए हमें अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए कि आपके पास जो OBC कैंडिडेट है उनके पास 22-23 का अभी नहीं है, तो आपको चिंता करने की बात नहीं है, आप इसको अपडो-, अपलोड कर सकते हैं 21, 22, 22, 23 वाला। जब आप मेंस एग्जाम क्लियर कर, जब आप मेंस का डैफ 1 भरेंगे उस टाइम पर या इंटरव्यू के टाइम पर आप अपडेटेड लेके जा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और एक और चीज आपको बता दें कि जो भी अभ्यर्थी, जो भी बच्चा फॉर्म फिल कर रहा है वो नाम अपना क्लास टेंथ के नाम पर, जो भी आपका क्लास टेंथ में नाम होगा आपका, आपके पापा, आपके मम्मी का, सेम नाम आप भरेंगे कास्ट सर्टिफिकेट, सेंट्रल सर्टिफिकेट में। मान लीजिए यहां पर जो भी आपका नाम है ना, आपका नाम यहां पर जो भी है वही सेम नाम सेंट्रल बारे में भी आपको भरना है और सेम होना चाहिए क्लास टेंथ के मार्कशीट में भी, याद रहे। नहीं तो फिर आपको अपने लोकल वकील के यहां जाना पड़ेगा शहर में, जो वहां पे तहसील वगैरह होती है, वहां पर आपको थोड़ा सा उससे बातचीत करनी पड़ेगी, एफिडेविट बनता है, साइन होता है, ठीक है। अब मैं आपको आगे बताता हूं, आगे क्या है भाई, ये तो हो गया, ठीक। अब कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन होती है?
सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर यह है, बहुत लोग पूछते हैं कि बनवाएँ कैसे। अभी आपको जरूरत है, अभी आपको बहुत नीड है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ पंद्रह, दस से पंद्रह दिन बचे हैं हमें यूपीएससी के फॉर्म के लिए, वरना पांच तारीख को डेट क्लोज हो जाएगी। आपको तत्काल चाहिए। ऑनलाइन भर के अगर आप घर बैठे वेट करेंगे तो शायद वो टाइम लग जाएगा। तो मेरे हिसाब से आपको खुद ही जाना चाहिए, या फिर आप अपने पापा, भैया, मम्मी, मासी, दीदी, चाचा, मामा, ताऊ किसी को भी बोल सकते हैं कि आप मेरे बिहाफ पे प्लीज जाइए और तहसीलदार या उससे ऊपर की पोजीशन, तहसीलदार हो गया, एसडीओ हो गया, एसडीएम हो गया और डीएम हो गए, मजिस्ट्रेट, एग्जीक्यूटिव, इनफैक्ट जो कमिश्नर रैंक के पोस्ट हैं उनको, उनके पास आपको जाना है और वही होंगे साइनिंग अथॉरिटी, वही इश्यू करेंगे, क्योंकि सेंटर गवर्नमेंट जो है वो नायब तहसीलदार को एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के रूप में नहीं देखता है। तो अगर मैं इस वीडियो, इस, इस इमेज की बात करूं, मैंने यहां पर ये लगाया हुआ है, ये, ये जो जिसका भी ये सेंटर का caste certificate है एससी st का, इन्होंने साइन करवाया है नायब तहसीलदार से, जो कि मान्य नहीं होगा, ये गलत है। नायब तहसीलदार नहीं साइनिंग अथॉरिटी बनेंगे, इसमें तहसीलदार बनेंगे और उनसे ऊपर बनेंगे, नीचे नहीं बन सकते हैं। ये साफ-साफ बोला हुआ है, तो आप लोग भी ध्यान से देखिएगा। ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है साफ-साफ, magistrate, administrator, secretary development, sub magistrate, chief magistrate, सब कुछ है यहाँ पे। तालुका मजिस्ट्रेट, नायब तहसीलदार का नाम कहीं नहीं मेंशन किया गया है। Revenue officer not below the rank of tehsildar, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा, इशूइंग अथॉरिटी ये सब होना चाहिए। यहां तक आपको पूरी बात समझ में आई। दूसरी चीज ये है कि अगर आपके पास फॉर्म नहीं भी है ना, अगर आप यूपीएससी वाला डाउनलोड नहीं भी करते हैं, कोई बात नहीं, प्रॉब्लम नहीं है। आप जाइए तहसीलदार के ऑफिस में या आप डीएम के ऑफिस में जाइए, वहां पर प्रोफार्मा अवेलेबल रहता है Central Caste Certificate का। वहां खुद वहां के कर्मचारी आपसे कुछ चार पांच बीस रुपए लेंगे, वो लिख देंगे खुद ही। कभी-कभी मामला जो है वो आपसी संबंध से भी अच्छा हो जाता है। अगर आप कहते हैं कि इसमें कोई पैसा लगता है, नहीं, इसमें मतलब सरकारी तो कोई पैसा नहीं लगता है, लेकिन आपको सिस्टम पता है अंदर का, कुछ आप थोड़ा बहुत सपोर्ट करेंगे, सहयोग करेंगे तो क्या पता वो जल्दी भी बन जाएगा। कितना टाइम लगता है इसमें? इसमें दो दिन, पांच दिन, आठ दिन, दस दिन लग सकता है इजीली, और कभी-कभी बहुत ज्यादा भी लगता है अगर आपका सोर्स संपर्क अच्छा नहीं है तो, अगर आप खुद ही ढीले पड़ रहे हैं तो, तो आपके ऊपर है, आपके नेटवर्किंग के ऊपर है। बाकी बड़ी इजी से बन जाता है, उसमें कोई भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि आ, फॉर्म चाहे वो एस सी एस टी का हो, चाहे E W S E W S के लिए भी आपको क्या करना है, सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। आपको भी इशूइंग अथॉरिटी भी वही होगी, तहसीलदार या उससे ऊपर की रैंक होगी, आपको इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट आपको प्रोड्यूस करना है। तो ये बात आई समझ में। वहां पर जो भी ऑफिसर होते हैं आप उनके पास जाइएगा, वो जो रेजोल्यूशन नंबर है वो खुद अपने खाता बही में से चेक करके लिख के दे देंगे आपको और फिल हो जाएगा। आई होप कि अब थोड़ा सा समझ में आया होगा, पल्ले पड़ा होगा। इतना ही है। बाकी एप्लीकेशन टू कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये अपनी तरफ से आपको एप्लीकेशन लिख के देना होता है। ये एप्लीकेशन आप लिख के देंगे जिसके पास भी आप सिग्नेचर के लिए जाएंगे, चाहे वो मजिस्ट्रेट कलेक्टर हो गए या फिर मजिस्ट्रेट सब डिविजनल हो गए या फिर चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट हो गए या फिर आ, आ, मतलब कोई भी जिसके पास भी आप जा रहे हैं उनको आप लिखेंगे टू में, टू या फिर सेवा में, जो भी हिंदी इंग्लिश में लिखना है। आपको फॉर्म भरना है और उनको लिखना है लेटर कि मैं, मेरा नाम ये, मेरा तहसील ये है, मेरा ग्राम ब्लॉक ये है, मैं इस समुदाय से आता हूं या आती हूं, मेरा पापा मम्मी का नाम ये है, मेरा, मुझे Central Caste Certificate बनवाना है क्योंकि मुझे यूपीएससी एग्जाम में बैठना है, क्योंकि मुझे यूपीएससी एग्जाम में आरक्षण का लाभ उठाना है। तो आप ये एप्लीकेशन लिख के खुद ही सेल्फ अटेस्ट करके चिपका के और ये सब लेके आप जब जाएंगे तो मामला हो जाएगा। ठीक है। फिर भी आपको लिखना नहीं आता है तो आप डायरेक्टली अपने तहसीलदार ऑफिस में, डीएम ऑफिस में आप जा सकते हैं, वो लोग खुद भी लिख देंगे आपको, बस थोड़ा आपको सपोर्ट करना पड़ेगा। आई होप चीजें आपको थोड़ी समझ में आई होंगी। सिमिलरली जो भी अभ्यर्थी सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं, आप लोगों से मैं पुनः कह रहा हूं, ये टेस्ट सीरीज बिल्कुल लीजिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां जाइए और इसको आज ही ऑर्डर कर लीजिए। जय हिंद 17S नाम का कोड है, जहां से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा काफी। अगर आप ऐसे शहर में हैं जहां पे जल्दी सोर्सेज नहीं मिल पाते हैं, रिसोर्सेज नहीं मिल पाते हैं और आप इंतजार करते हैं, तो उससे बढ़िया ऑप्शन नहीं है कि आप इस बॉक्स को ऑर्डर करिए। 50 टेस्ट सीरीज हैं, 10 सी सैट की है, 35 जीएस की, 5 रिवीजन है करंट अफेयर बेस्ड, और साथ ही में आंसर, आंसर का पूरा बुकलेट है, क्वेश्चन ओएमआर शीट है, पेन डायरी सब कुछ इसमें है। तो आपको कमी नहीं होगी कंटेंट की, कमी नहीं होगी टेस्ट सीरीज की। अब वैसे भी 90 से 100 दिन बाकी हैं, तो आपको लगाना शुरू कर देना चाहिए। आई होप चीजें आपको समझ में आई होंगी। और जिन भी अभ्यर्थियों को अभी भी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम है, चाहे वो कॉलेज से हो, फुल टाइम हो या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां आइए। हम लोग कई सारी बातें चलती रहती हैं उसमें, आइए और आप जुड़िए हमारे साथ। हम लोग मेंटरशिप भी कर सकते हैं, पर्सनल मेंटरशिप। आई होप चीजें थोड़ी सी क्लियर होंगी, नहीं तो फिर आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसको पर्सनली जवाब दे देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।